गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स इस वीडियो में आज हम NUTRITION AND REPRODUCTION पढ़ेंगे OBELIA का। OBELIA में पोषण, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि OBELIA की जो कॉलोनी होती है उसमें विभिन्न प्रकार के जॉइंट्स होते हैं और उन जॉइंट्स के द्वारा विभिन्न प्रकार के कार्य किए जाते हैं। आज हम गैस्ट्रोजॉइड्स जो कि पोषण का काम करते हैं, गैस्ट्रोजॉइड्स पोषण से संबंधित होते हैं और ये मुख्य रूप से मांसाहारी होते हैं। छोटे क्रस्टेशियन, टैडपोल, कीड़े, कीट के लार्वा आदि को खा भोजन अपना भोजन बनाते हैं। यहाँ पर जो जठरांगी इनके जो माउथ वाला पोर्शन होता है गैस्ट्रोजॉइड्स का, वहाँ टेंटिकल्स मौजूद होते हैं। इन टेंटिकल्स की जो एक्टोडर्म्स होती हैं बाहर वाली परत, उनमें क्या होता है कि दंश कोशिकाएँ होती हैं, निमेटोब्लास्ट जिसे हमने हाइड्रा में पढ़ा था। इसकी मदद से क्या करते हैं, ये भोजन को पकड़ते हैं। कोई इस तरह का प्रे आता है तो उसको अपने जो जहर होता है अपनी सुरक्षा भी करते हैं और उससे अपना भोजन भी करते हैं। उन टेंटिकल्स के माध्यम से उस भोजन को वो अपने जो माउथ वाला पोर्शन होता है उसके अंदर डाल देते हैं। यहाँ पर जो जठरांत होती है उसकी, उसमें दखील दिया जाता है, जहाँ ग्रंथि कोशिकाओं के द्वारा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होते हैं। ये पाचक एंजाइम भोजन को आंशिक रूप से पचा देते हैं और <clears throat> अर्ध पचा हुआ भोजन को संपूर्ण पोषण के लिए कोशिकाओं की रिक्तिकाएँ जो होती है ना, कोशिकाएँ, कोशिकाओं की रिक्तिका के साथ संलग्न कर दिया जाता है, जहाँ पर उनका पूर्ण पाचन होता है। तो मैंने पहले भी बताया था कि हाइड जो सीलेंट्रेट्स है उसमें कोशिका आंतरिक व बाह्य पाचन दोनों प्रकार का होता है। जो आंतरिक होता है वो कोशिका के अंदर होता है और जो बाहरी होता है, जैसे ये भोजन यहाँ इसकी गैस्ट्रोजॉइड्स में आया तो गैस्ट्रोजॉइड्स में यहाँ जो एंजाइम है उनके द्वारा इसका पाचन हुआ। उसके पश्चात ही अर्ध पचा हुआ भोजन यहाँ जो कोशिकाएँ उपस्थित हैं उसके अंदर प्रवेश कर जाता है और उन कोशिका के अंदर बाकी बचा हुआ, अ, पाचन होता है। भोजन रिक्तिकाओं द्वारा संलग्न होता है। इस प्रकार पाचन बाह्य व इंट्रासेलुलर दोनों प्रकार का होता है। भोजन के पचे हुए उत्पाद को गैस्ट्रोडर्मल कोशिकाओं के फ्लैजिला की मदद के द्वारा प्रत्येक कोशिकाओं में वितरित कर दिया जाता है। जहाँ मीजोग्लिया है उनके द्वारा, क्योंकि वो एक कैनाल सिस्टम, एक छोटी सी नली जैसी संरचना बनाते हैं जिसके थ्रू वो पूरी बॉडी के अंदर परिवहित कर दिया जाता है। क्योंकि गैस्ट्रोजॉइड्स ही है जो कि का इस तरह का भोजन का आ, को ग्रहण करके उसका पाचन करेंगे। बाकी जो गोनोजॉइड्स है उनके द्वारा किस प्रकार से वहाँ तक भोजन पहुँचे, पचा हुआ भोजन या पूरी बॉडी की आवश्यकताओं को कैसे पूर्ति की जाए। उसके पश्चात जो बिना पचा हुआ भोजन होता है, अपशिष्ट होता है, उसको वापस मुख के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ये है इसके गैस्ट्रोजॉइड्स जहाँ पर टेंटिकल्स उपस्थित हैं। ये गोनोजॉइड्स, इन टेंटिकल्स के थ्रू भोजन को पकड़ा जाता है और उसको यहाँ पाचन करके और इस इन जो कैनाल्स हैं मध्य में उनके थ्रू पूरी बॉडी के अंदर पहुँचा दिया जाता है। मेड्यूसा में किस प्रकार से पाचन होता है? पॉलिप्स में मेड्यूसा को खिलाने की प्रक्रिया समान है। मेड्यूसा सख्ती से मांसाहारी है और निमेटोसिस्ट के टेंटिकल्स के साथ भोजन को पकड़ने में हेल्प करता है। जैसे कि पॉलिप्स में होता है, भोजन अतिरिक्त रूप से और अंतःस्रावी दोनों तरह का पाचन होता है। मेड्यूसा जब वो OBELIA की कॉलोनी से सेपरेट हो जाता है तब किस प्रकार से पाचन होता है उसके बारे में बताया जा रहा है। इसमें भी पॉलिप्स के तरह ही पाचन होता है क्योंकि मेड्यूसा के जो फॉर्म देखेंगे हम उसमें भी टेंटिकल्स होते हैं और उसके द्वारा भी आंतरिक व बाह्य दोनों प्रकार का पाचन होता है। पचा हुआ भोजन मेड्यूसा में मौजूद रेडियल और जो परिपथ कैनाल्स होती हैं, इसमें कैनाल्स होती हैं, रेडियल और सर्कुलर कैनाल्स, उनके माध्यम से पूरे शरीर को वितरित कर दिया जाता है। <clears throat> Next हम OBELIA में श्वसन पढ़ते हैं। OBELIA में कोई श्वसन अंग नहीं होता है। गैस विनिमय सामान्य शरीर की सतह के माध्यम से ही होता है। ऑक्सीजन आसपास के पानी से सीधे एपिडर्म कोशिकाओं में फैलती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी जाती है। गैस का प्रसार पॉलिप व मेड्यूसा के गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा में पानी के संचलन के दौरान भी हो सकता है, क्योंकि पानी एक निरंतर प्रवाह, क्योंकि इनकी बॉडी में पानी का प्रवाह रेगुलर चलता रहता है, पानी में ही रहते हैं ये। गैसों के आदान प्रदान में जहाँ गैस्ट्रोडर्मल कोशिकाओं के बीच जगह लेते हैं, इनमें से ही कुछ जो ऑक्सीजन होती है वो OBELIA में डिफ्यूज़ हो जाती है। जैसे बॉडी के अंदर पानी जाएगा भोजन के साथ, वहीं से वो ऑक्सीजन को ले लेते हैं और जब वेस्ट निकाला जाता है तो पानी के साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है। अब हम बात करेंगे रिप्रोडक्शन की। सबसे पहले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। OBELIA की जो कॉलोनी है या जो पेड़ जैसा दिखने वाला या छोटे पौधे जैसा दिखने वाली संरचना जो है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के फलस्वरूप वो गोनोजॉइड्स का फॉर्मेशन करती है। हाइड्रोकैलिक्स आप जानते हैं हाइड्रोकैलिक्स जो कि बेस जो संरचना थी, स्टेम जिसे कहते हैं उसको हाइड्रोकैलिक्स कहते हैं। हाइड्रोकैलिक्स पे ही गैस्ट्रोजॉइड्स और जो ब्लास्टोजॉइड्स, गोनोजॉइड्स, ये इसका फॉर्मेशन होता है। दो प्रकार के जॉइड्स होते हैं, एक तो स्वच्छ भोजन ग्रहण करने से संबंधित और एक रिप्रोडक्शन से संबंधित। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए यहाँ पर गोनोजॉइड्स का फॉर्मेशन होता है। वो एक बर्ड क्या बोलते हैं, छोटी कलिका रूपी संरचना के रूप में डेवलप होते हैं और वो परिपक्व होते जाते हैं। उनमें ये ब्लास्टोस्टाइल ये कहलाती है। ये जो इस प्रकार की संरचनाएं होती हैं इनको ब्लास्टोस्टाइल कहा जाता है। ये जो होगी वो गोनोजॉइड्स कहलाते हैं, ब्लास्टोस्टाइल पे गोनोजॉइड्स हैं ये, और ये गैस्ट्रोजॉइड्स हैं। तो ये कलिका रूपी संरचना के रूप में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फलस्वरूप ये बनने वाले जो फॉर्म है ये बाद में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए इनके शरीर से यहाँ जो इनका माउथ होता है यहाँ से निकल जाती है। इसको बोलते हैं गोनोपोर। पोर जैसी संरचना होती है, छिद्र जैसी संरचना, ये यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। तो ये जो हाइड्रॉइड्स कॉलोनी होती है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा गोनोजॉइड्स का फॉर्मेशन करती है, जिसके फलस्वरूप ये परिपक्व होकर सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव फॉर्म मेड्यूसा का फॉर्मेशन करते हैं। यह है OBELIA के गोनेंजियम का डायग्राम, जिसमें ये बाहर की तरफ एक आवरण है जिसको कि गोनोथीका कहा जाता है। ये गोनोपोर है, यहाँ हम इसको स्टॉक कहते हैं। और ये सबसे बाहरी आवरण पेरिसार्क, ये इसको कहते हैं सीनोसार्क या कोएनोसार्क भी कह सकते हैं। ये है डेवलपिंग मेड्यूसा बर्ड्स और ये है इसका ब्लास्टोस्टाइल। ये जो स्तंभ होता है इसको ब्लास्टोस्टाइल कहा जाता है, जिसके के ऊपर ये मेड्यूसा के जो छोटे छोटे बर्ड्स होती हैं वो यहाँ पर डेवलप होती हैं। इसी पोर्शन को कहते हैं जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा बर्ड्स का फॉर्मेशन करेगा और ये जब डेवलप हो जाएंगे तो ये गोनोपोर के थ्रू बाहर निकल दिया जाएगा। <clears throat> OBELIA में जो ये जॉइंट्स बनते हैं, बेसिकली हम मेड्यूसा की बात कर रहे हैं, ये छः से सात मिलीमीटर तक का होता है और इसकी जो शेप होती है वो अम्ब्रेला रूमी होती है, छत्ता जो होता है हमारा उसके आकार का होता है। इसका जो बाहरी हिस्सा है वो उत्तल होता है और आंतरिक अवतल होता है। यहाँ पर एक छोटी मैन्यूब्रियम ये है, एक मैन्यूब्रियम है, मैन्यूब्रियम, और इसके बाहर की तरफ चतुष्कोणीय <clears throat> माउथ होता है।
और ये सेंट्रल में यहाँ रेडियल कैनाल है, ये सर्कुलर कैनाल्स है। ये <clears throat> यहाँ पर इन रेडियल कैनाल्स पे गोनैड्स होते हैं। <clears throat> इनमें जो वेलम होता है वो अल्प विकसित होता है। स्टार्टिंग में जो मार्जिन होता है उसमें सोलह टेंटिकल्स होते हैं, लेकिन बाद में वो डेवलप होकर उनकी संख्या में वृद्धि होती है। ये है एक डायग्राम जिसको हम अच्छी तरह समझते हैं। ये मेड्यूसा का डायग्राम है जिसमें ये बाहरी क्षेत्र है और ये आंतरिक। ये ऊपर वाला जो क्षेत्र है वो उत्तल की तरह दिखाई दे रहा है बिल्कुल, और अंदर वाला अवतल होता है, जैसा कि हमारा अम्ब्रेला होता है, छाता होता है। इसके जो बिल्कुल सेंटर में मैंड्यूब्रियम है और मैंड्यूब्रियम के लास्ट एंड में लटका हुआ माउथ होता है, ठीक है। ये चतुष्कोष्ठी होता है, चार इसके कोने दिखाई देंगे। अब यहाँ जब हम आते हैं तो रेडियल कैनाल है जो इसके बिल्कुल एक पूरी कैनाल के थ्रू एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और कैनाल के यहाँ पर एक गोनैड्स होते हैं। मेल और फीमेल मेड्यूसा में अलग अलग होते हैं। ये जो सर्कुलर कैनाल है यहाँ पर टेंटिकल्स लटके रहते हैं। टेंटिकल्स, कुछ टेंटिकल्स के पास ये इस तरह की संरचना होती है जो कि होम, जिसको कि लिथोसिस्ट कहा जाता है। ये संतुलन के लिए होती हैं और जो जैसा ये दिखता है वैसा अगर हम चित्र देखें तो ये स्टेन किया हुआ डायग्राम है जिसमें ये इसका माउथ है, ये रेडियल कैनाल में गोनैड्स हैं और ये जो है टेंटिकल्स हैं। OBELIA में सेक्सुअल REPRODUCTION में जो मेल और फीमेल मेड्यूसा होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। इनके द्वारा शुक्राणु व अंडाणु का फॉर्मेशन होता है और ये पानी में एक ही जगह पे जब डेवलप हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं तो अंडाणु व शुक्राणु को सिक्रीट करते हैं जहाँ पर ये निषेचन होता है। ये है एक लाइफ साइकिल ऑफ OBELIA जिसमें कि यहाँ से ये मेड्यूसा निकल रहे हैं डेवलप होकर। जब ये अच्छे से डेवलप हो जाते हैं तो फीमेल के द्वारा एग और मेल के द्वारा स्पर्म्स का फॉर्मेशन होता है जो कि पानी में छोड़ दिया जाता है और इनमें निषेचन के फलस्वरूप जायगॉट बनता है। जायगॉट जो है वो विभाजित होकर पहले टू सेल स्टेज फिर फोर सेल स्टेज ऐसे डिवाइड होता रहता है। पूरा अच्छे तरह डिवाइड होने के बाद ये सोलह कोशिकीय अवस्था के बाद जब ये ब्लास्टुला बनता है तो उसमें और मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्टुला की फॉर्मेशन होती है। विभिन्न प्रकार की डेवलपिंग स्टेज के पश्चात ये इस प्रकार की संरचना बनती है जिसमें इलोंगेटेड होकर इसके चारों तरफ सीलिया का फॉर्मेशन होता है और ये एक फ्री स्विमिंग प्लानुला लार्वा का फॉर्मेशन करता है।
इसके पश्चात जब वो फ्रीली मूव करता है तो ये एक कहीं एक सबस्ट्रेट जहाँ अटैच होकर वहाँ पर सेटल डाउन हो जाता है और सेटल डाउन होने के पश्चात वो यंग पॉलिप में कन्वर्ट होता है। उसके पश्चात धीरे धीरे उसके हाइड्रोजॉइड्स, हाइड्रोकैलिक्स का फॉर्मेशन होने के पश्चात वो टेंटिकल्स फॉर्म करके विभिन्न प्रकार के जॉइंट्स का फॉर्मेशन करता है। धीरे धीरे कॉलोनी डेवलप होती रहती है और ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके मेड्यूसा का फॉर्मेशन करता है। निषेचित अंडे पूर्ण व सरल दरार से गुजरते हैं, क्लीवेज से गुजरते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप कोशिकाएँ ठोस गेंद नुमा संरचना, जिसको कि मोरुला कहते हैं, में डेवलप होती है। यह एक केंद्र यहाँ पर मरूला जब बनता है उसके पश्चात उसमें एक कैविटी का फॉर्मेशन होता है जिसको कि ब्लास्टोसील कहते हैं। ब्लास्टोसील जो होती है वहाँ पर उसके चारों तरफ एक गुहा होती है और गुहा के चारों तरफ छोटी-छोटी जो कोशिकाएँ होती हैं वो डिज़ोल्व होने लग जाती है। तो मरूला, उसके बाद ब्लास्टुला और ब्लास्टुला के पश्चात गैस्ट्रुला का फॉर्मेशन होता है। धीरे धीरे नई कोशिकाएँ जो होती हैं वो ब्लास्टोमेयर से कट जाती हैं और कोलोब्लास्टुला के एक छोर से ब्लास्टोसील में पलायन करना शुरू कर देती हैं। क्या होता है कि पहले मोरुला बनेगा, मोरुला में एक ब्लास्टोसील नीचे अंदर की तरफ गुहा बनेगी, क्योंकि मोरुला एक ठोस गेंद जैसी संरचना होती है। इसके मध्य के जो क्षेत्र होते हैं, मध्य की जो कोशिकाएँ होती हैं वो धीरे धीरे डिसॉल्व होकर या उपयोग में आकर मध्य में एक गुहा बन जाती है, इसको ब्लास्टोसील कहते हैं। और ब्लास्टोसील के बनने के पश्चात उसके अंदर इस प्रकार की गति होती है कि वो अंदर की तरफ प्रवेश करते हैं। तो ब्लास्टोसील के अंदर की तरफ पलायन करने के पश्चात एक्टोडर्म एंडोडर्म का फॉर्मेशन होता है। ये एक और डायग्राम जिसमें कि ये जाइगोट, ये ब्लास्टुला, ये प्लेनुला। अब इस कंडीशन में क्या होता है, ब्लास्टुला के कंडीशन में यहाँ एक ब्लास्टोसील बन जाती है अंदर की तरफ और उसके फलस्वरूप ये जो कोशिकाएं वो अंदर की तरफ धंसने लग जाती हैं। धीरे धीरे पूरे ब्लास्टोसील को की कोशिकाएं भर दी जाती हैं और खोखले ब्लास्टोस ब्लास्टुला जो होता है वो ठोस गैस्ट्रुला में परिवर्तित हो जाता है, जिसे स्टीरियोगैस्ट्रुला कहा जाता है। भ्रूण की बाहरी सतह एक सीलियरी लार्वा, प्लेनुला लार्वा बनते हुए विलुप्त हो जाता है। जो उसकी पहले वो सीलियरी लार्वा होता है, उसके चारों तरफ सीलिया उपस्थित होते हैं, उसके पश्चात वो प्लेनुला लार्वा में कन्वर्ट होता है। ये देखिए, ये प्लेनुला लार्वा है। अब ये कहीं जाके अटैच होगा तो इस, इसके चारों तरफ तो सीलिया उपस्थित है।
यह बाहरी सतह एक्टोडर्म व एंडोडर्म कोशिकाओं, कोशिकाएँ उपस्थित होती है। आंतरिक ठोस द्रव्यमान से मिलकर डबल स्तरीय डिंबवाहिनी लार्वा का फॉर्मेशन करते हैं। यह सक्रिय रूप से पानी में तैरता रहता है और प्रजाति के फैलाव में मदद करता है। थोड़े समय के बाद पानी जो लार्वा होता है वो नीचे बैठ जाता है और ख़ुद को इस तरह से छोर या सबस्ट्रेट से जोड़ लेता है ताकि वो वहीं पे संलग्न रहे। संलग्न छोर एक बेसल डिस्क बनाता है, जबकि बाहर के सिरे पर टेंटिकल से घिरा हुआ मुंह बनता है। इस सेसाइल चरण को हाइड्रुला चरण के रूप में कहा जाता है क्योंकि यह एक हाइड्रा जैसा दिखाई देता है। धीरे धीरे हाइड्रुला बार बार अलैंगिक प्रजनन से गुजरता है और एक वयस्क OBELIA कॉलोनी में परिवर्तित हो जाता है। ये इस प्रकार से ये यहाँ अटैच होगा और धीरे धीरे ये कॉलोनी का फॉर्मेशन करता है। ये यंग पॉलिप्स, फिर यहाँ पे हाइड्रोजॉइड्स का फॉर्मेशन होगा, गैस्ट्रोजॉइड्स, गोनोजॉइड्स, इस प्रकार से ये पूरी की पूरी कॉलोनी OBELIA की डेवलप हो जाती है। OBELIA में मेटाजेनेसिस पाया जाता है। मेटाजेनेसिस एक प्रक्रिया है। OBELIA के जीवन चक्र पीढ़ी जहाँ की अलैंगिक और अवरंत चरण के प्रत्यावर्तन का एक उल्लेखनीय उदाहरण का प्रतिनिधित्व करता है। OBELIA बर्ड द्वारा, बर्ड फॉर्मेशन के द्वारा अलैंगिक प्रजनन करता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा जो मेड्यूसा होता है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। और क्योंकि OBELIA जो एक कॉलोनी है वहाँ पर अलैंगिक जनन के द्वारा मेड्यूसा का फॉर्मेशन होता है और मेड्यूसा जो है वो लैंगिक जनन करता है। मेड्यूसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और नए पॉलिप का फॉर्मेशन करता है, जैसे कि हमने इस चित्र में देखा। ये एक OBELIA की कॉलोनी है जिसमें ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके मेड्यूसा का फॉर्मेशन कर रहे हैं। ये जो मेड्यूसा है मेल और फीमेल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके वापस से पॉलिप का फॉर्मेशन करते हैं। इसी को कहते हैं मेटाजेनेसिस। एक एसेक्सुअल फॉर्म जो है वो सेक्सुअल फॉर्म का फॉर्मेशन करती है। अलैंगिक जनन के द्वारा लैंगिक जनन की फॉर्म का निर्माण हो रहा मेटाजेनेसिस कहलाता है। इस प्रकार एक द्विगुणित अलैंगिक हाइड्रॉइड चरण एक द्विगुणित जो सेक्सुअल चरण है या यौन ध्यान चरण के रूप में विकसित होता है। दो द्विगुणित चरणों के बीच प्रत्यावर्तन की इस घटना को मेटाजेनेसिस कहते हैं। ठीक है, मतलब एक बार तो होता है अलैंगिक चरण और दूसरी बार होता है लैंगिक चरण। ये मेटाजेनेसिस की विशेषता है। इस प्रकार के जीवन चक्र में OBELIA जॉइट्स के पास तीन अलग अलग प्रकार के जॉइट्स होते हैं, जैसे कि पॉलिप, पोषक पॉलिप्स जिसको कि हाइड्रोनेक्ट कहा जाता है, एसेक्सुअल जिसमें कि ब्लास्टोस्टाइल होती है, और सेक्सुअल जिसमें कि मेड्यूसा होती है। यह घटना OBELIA को संरचनात्मक या कार्यात्मक रूप से अलग अलग बहुरूपता को प्रदर्शित करता है, क्योंकि इतने अलग अलग फॉर्म एक ही जॉइट्स, एक ही जो इंडिविजुअल होता है उसके अंदर उपस्थित होती है, इसको बहुरूपता कहलाते हैं। प्रारंभिक कॉलोनी में केवल गैस्ट्रोजॉइड्स और ब्लास्टोजॉइड्स का प्रतिनिधित्व करता है। बाद में नवजात की प्रक्रिया के द्वारा ब्लास्टोजॉइड्स पर गोनोफॉर्म्स विकसित होते हैं। तो कॉलोनी में तीन प्रकार के जॉइट्स का फॉर्मेशन होता है। Thank you.